हेलो दोस्तों, मैं हूँ आरती सहगल और मेरी किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बनाऊंगी बहुत ही हेल्दी डिश जिसका नाम है Falafel. बेसिकली ये Middle East की डिश है और ये बहुत ही टेस्टी होती है और ये दो तरह से बनाई जाती है। वेजिटेरियंस के लिए ये एक बहुत अच्छा रिच प्रोटीन सोर्स है और एक सुपर फिलिंग फूड है। ये चने से बनाया जाता है। ये ग्लूटन फ्री भी होता है और वेट लॉस में भी काम करता है। इसको शैलो फ्राई भी कर सकते हैं और इसको डीप फ्राई करके भी बनाया जाता है। तो ये दोनों तरह से बनता है। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। तो इसको बनाने के लिए हमने सफ़ेद चना लिया है मैंने। इसको मैंने रात को भिगो दिया था आठ से दस घंटे के लिए। भीगने के बाद ये ऐसा हो गया और मैंने इसका पानी निकाल लिया। और ये कुछ सामान मैंने इसमें डालने के लिए लिया है, धनिया, प्याज, हरी मिर्च और लहसुन। तो अब एक ब्लेंडर लूँगी मैं, ये जार, उसमें मैंने ये डाल रही हूँ चने और इसके ऊपर मैं डालूँगी धनिया, प्याज, हरी मिर्च, लहसुन। ये सारा सामान जो हमने इकट्ठा किया था ये हम डाल देंगे इसमें। और अब ये धनिया जो बचा था वो भी डाल देंगे ऊपर से। इसमें पानी हमें नहीं डालना है। अब हम इसके ऊपर सूखे मसाले डालेंगे, एक चम्मच जीरे का पाउडर, धनिया पिसा हुआ और एक काली मिर्च, हल्दी, नमक और थोड़ा सा लेमन जूस, नींबू का रस। और अब इसको हम चला लेंगे। इसमें हमें पानी नहीं डालना है और इसको बहुत ज़्यादा महीन भी नहीं पीसना है, इसको दरदरा पीसना है। ये देखिए, ये दरदरा पीस लिया। अब इसको एक बाउल में निकाल लेंगे। ये बहुत ही आसानी से बनने वाली डिश है। ये देखिए, अब हम इसको बाइंड करने के लिए इसमें हम मैदा भी मिला सकते हैं, ब्रेड क्रम्स भी, लेकिन मैंने इसको बहुत हेल्दी रखना है तो इसलिए मैं इसमें बेसन मिला रही हूँ। देखिए, दो बड़े चम्मच मैं इसमें बेसन मिला रही हूँ और इसको मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा मैंने सोडा डाला है इसमें, जिससे कि ये एकदम नरम बनेंगे। ये देखिए, अब हम इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद एक से डेढ़ घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। ये देखिए, इसको अच्छे से आप मिक्स कर लीजिए और इसको अब ढक के हम फ्रिज में रख देंगे। अब ये दो घंटे हो गए हैं और अब ये पेस्ट हमारा तैयार है। थोड़ा सा तेल लगा के हाथों में अब मैं इसकी जो है टिक्की जैसी बना लूँगी, क्योंकि जो शैलो फ्राई करना है उसमें जो टिक्की वाली शेप होती है वो अच्छे से शैलो फ्राई हो जाती है। तो ये एक एक करके मैं सारी बना लूँगी। Falafel को हम सैंडविच की तरह भी लगा सकते हैं ब्रेड में। वैसे इसको हमस के साथ भी खाया जाता है और yogurt dip के साथ भी खाया जाता है, या आप ग्रीन चटनी के साथ भी खा सकते हैं। अब शैलो फ्राई करने के लिए मैंने इसमें ये ऑयल लिया है पैन में, और अब मैं एक एक करके इसमें ये जैसे पैन में तेल गरम हो जाएगा तो इसमें मैं ये एक एक करके ये सारे Falafel अपने इसमें रख देंगे। ये देखिए, ये गरम तेल है, इसमें आराम से ये सिक जाएँगे। हमें इसको मीडियम आंच पे रखना है। ये देखिए, ये सिक रहे हैं। अभी एक तरफ से ब्राउन हो गए हैं तो हम इसको पलट लेंगे। ये मैं एक फोक की मदद से इसको पलट रही हूँ। ये देखिए, ये ब्राउन हो गए हैं, कितना बढ़िया इसका कलर आया है। ये हाई फाइबर और रिच प्रोटीन रिच डाइट है। इसको आप लंच में, डिनर में, ब्रेकफास्ट में कैसे भी खा सकते हैं। ये देखिए, ये तैयार हो गए हैं और सारा इसमें से देखिए तेल बिल्कुल भी नहीं लग रहा है। ये अब हम इसको निकाल लेंगे। ये हमारे तैयार हो गए हैं। अब हम इसको जो बचा हुआ पेस्ट था उसकी हम बॉल्स बना लेंगे। डीप फ्राई करने के लिए हमें बॉल वाली शेप सही रहती है। ऐसे तो आप पैटीज जैसी भी बना सकते हैं फ्लैट, लेकिन बॉल्स रहेंगी तो वो अच्छे से चारों तरफ से आराम से फ्राई हो जाता है। ये देखिए, मैंने पूरा बना लिया है। अब हम इसमें डीप फ्राई करने के लिए थोड़ा तेल लेंगे ज़्यादा। ये मैंने ऑलिव ऑयल लिया है, आप कोई भी ऑयल ले सकते हैं। अब हम इसको पलट पलट के ऐसे पूरी तरह से मीडियम आंच पे इसको सेक लेंगे। ये देखिए, ये देखिए, इसको आप बेफिक्र होकर सेक सकते हैं। इसमें कुछ टूटने वाला या ऐसा बिखरने वाला कुछ नहीं होता है, बहुत आसानी से तल जाता है ये। ये ऐसे मैं बाकी भी तल लूँगी। ये देखिए, मैंने सारे तल लिए। अब मैं ये आपको yogurt dip बताती हूँ। दही में मैंने ये थोड़ा क्रश किया हुआ वो डाला है गार्लिक और थोड़ा सा नमक, चिली फ्लेक्स और पुदीने का पाउडर, पिसा हुआ पुदीना, और इसको मिक्स कर लेंगे और ये हमारा yogurt dip तैयार हो गया है। इसके साथ इसको खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। ये ज़रूर ट्राई करिएगा आप, बहुत ही अच्छी और हेल्दी डिश है। ये देखिए, ये मैं आपको दिखा रही हूँ अंदर से, ये देखिए कितना सॉफ्ट है और बहुत ही टेस्टी है, खाने में बहुत ही स्वाद है। चाहे आप शैलो कर फ्राई करके बनाएं या आप डीप फ्राई करके बनाएं, दोनों का टेस्ट सेम रहता है और दोनों ही बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। ये देखिए, मैंने आपको इसमें ये तला हुआ भी दिखाती हूँ। ये भी बहुत टेस्टी है और ये भी अंदर से ऐसे ही नरम और बाहर से एकदम क्रिस्पी है। ये देखिए, अब आप इसको खाइए, एंजॉय करिए और इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए और मेरे साथ अपने ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट शेयर करिए। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए।